नमस्कार दोस्तों आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम लोग ये खुबसूरत सी जूती बनाएंगे जो दोनों पैरों में एक जैसी बनती है देखने में खुबसूरत आरामदायक और पूरी इंडी को इसने कवर किया है तो फ्रेंड्स चले हम जूती बनाते हैं इसे सलाई डालेंगे और उन अपनी तरफ लाएंगे और उसके बाद सभी फंदे उल्टे बना लेंगे रॉंग साइट से भी हम पहले फंदे में ऐसे स्लाइड डालेंगे और उनको अपनी तरफ लाएंगे पहला फंदा हमने बुना नहीं है और बाकी सभी फंदे उल्टे बना लेंगे इस तरह करने से हमारा एज जो है वो एकदम क्लीन आता है ऐसे हम आठ लाइन बनाएंगे जिससे उल्टे फंदों की चार धरी सामने से और चार धरी पीछे से त्यार हो जाएगी अब नवे लाइन में हम दूसरे रंका उन लगाएंगे हमने दूसरा उन अटैश कर लिया है और पच्चिस फंदे सीधा बनेंगे पच्चिस फंदे सीधे बुन लिये गया है और अब 26 फंदे में हमें ऐसे दो बाला पेटेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे फिर इसी फंदे में एक बार और सीधा बनाएंगे दो बार उन लपेटते हुए यहाँ पे हमने एक फंदे में तीन फंदा बनाया अगले फंदे में भी हमको यही करना है सीधा बनाएंगे दो बार लपेटेंगे उन अपनी और करेंगे फिर इसी फंदे में एक और सीधा फंदा बनाएंगे दो बार उन लपेटते हुए अग्ला फंदा भी इसी तरह दो बारून लपेटा एक सीधा फंदा बनाया उन अपनी और किया और इसी में फिर से दो फंदा लपेटा और एक सीधा फंदा बनाया शेस सभी फंदे सीधे बना देंगे रांग सैट से ऐसे पर्ल वाइस स्लाइड डालेंगे और उन दूसरी तरफ कर लेंगे और फिर हम ये पहला फंदा हो गया चौबिस फंदे सीधे बना लेंगे 25 फंदे बने जा चुके हैं और उन अपनी और करेंगे और ये 26 27 और 28 जिसमें हमने एक से तीन फंदा किया था ऐसे खुलेंगे और इसे बिना बने स्लिप कर लेंगे अब उन दूसरी और करेंगे और शेष 25 फंदे दूसरी तरफ के इसे सीधा बनेंगे लास्ट फंदा उल्टा बनेंगे और अब पहले रंग के उनसे यानि लाल रंग के उनसे 25 फंदे सीधा बनेंगे 25 फंदे सीधा बने के बाद ये स्लिप के हुए नौ फंदे जो है इस लाइन में भी हम ऐसे स्लिप कर लेंगे और शेष लास्ट के 25 फंदे इसे सीधा बनेंगे रंग साइट से सभी फंदे यानि ये नौ फंदे भी हम उल्टा बनेंगे सभी फंदे से बना दिये गए हैं अब फिर दूसरे रंग के उनसे 26 फंदा सीधा बनेंगे 26 फंदा यानि इन तीन फंदों में से एक फंदा सीधा बने गया और अब तीन फंदों में से ये बीच का फंदा है यानि दूसरा फंदा है इसमें हम एक से तीन फंदे बनाएंगे लपेट लिया सीधा बुना फिर उन अपनी और फिर इसी फंदे में एक बार और दो बार उन लपेटते हुए सीधा फिर दो फंदे हम सीधा बुनेंगे फिर इस बीच वाले फंदे में हम तीन फंदा बनाएं दो बार उन लपटते हुए, फिर दो फंदा सीधा, फिर ये बीच का फंदा है, इसमें हम तीन फंदे बनाएंगे, उन दो बार लपटते हुए, फिर लास्ट के 26 फंदे इसे सीधा बुनिया जाएगा, रॉंग साइड से पहला और आखरी फंदा हुल्टा, बीच के सबी फंदे सीधे, और एक से तीन किये गया फंदे उसको स्लिप कर लिया जाएगा, सबी फंदे सीधे बना लिये गया है, अब उन अपनी ओर करेंगे, और एक से तीन किये गया फंदे को इसे खोलेंगे, और इसे बिना बुने सरका लेंगे, अब उन दूसरी ओर करेंगे, दो फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, एक से तीन किये गया फंदे को स्लिप कर लिये गया है, और लास्ट फंदा उल्टा, अब लाल रंग के उन से सभी फंदे सीधे बनाएंगे, और एक से तीन किया गया फंदा स्लिप कर लिये, देखिए फ्रेंट्स, फंदे सीधे बना लिये गया है, और ये एक से तीन किया गया फंदा इसको स्लिप कर लिये, बीच के फंदे सीधा बनाएंगे, फिर एक से ती किया गया फंदा स्लिप करेंगे और से सभी फंदे सीधे बना लेंगे और रांग साइट से सभी फंदे उल्टे ये भी स्लिप किया हुआ फंदा भी उल्टा बना लिया जाएगा देखिए friends पीछे से सभी फंदे उल्टे बना लिए गये हैं इन ही चारो लाइनों को हमें दूराते हुए ऐसे साथ लाइन बनाना है तो साथ लाइन बना के आपको मैं दिखाऊंगी इन तीन फंदों में बीच वाले फंदे पे तीन फंदा बनाना है तो ऐसे ही साथ लाइन बना के मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंड्स ये साथ लाइन बन के तियार है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और लाल उनका आठ लाइन ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यानि टोटल तीस लाइन बार्डर के बाद ये बना हुआ है और अब ये एक तीसमा लाइन है अब हमें इस उनकी जरूत नहीं है तो अब हम इसको काट देंगे और नट लगा देंगे ताकि ये खुलेना और अब हमको सिर्फ लाल रंके उनसे बुनाई करने है तो हम सीधा सीधा बुनते हुए हम एक तालिस फंदा सीधा बुन लेंगे देखिए फैंस एक तालिस फंदे बुने जा चुके हैं और अब हम यहाँ पे मारकर लगा देंगे और तेरा फंदा बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा और अब दूसरी तरब भी हम मारकर लगा देंगे और यहीं से पलट जाएंगे देखें फ्रम्स यह तेरा हमा फंदा है तो तेरा हमा फंदा और इसके आगे वाला एक फंदा हम लेके दो का एक करेंगे और मारकर अब हम यहाँ पर लगा देंगे और फिर यहीं से पलट जाएंगे और फिर बारा फंदा सीधा बनेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा और तेरा हमें फंदे के साथ एक फंदा दूसरी साइट से लेंगे और दोनों को दो का एक कर लेंगे और फिर मारकर अब हम यहाँ पर लगा देंगे और यहीं से पलट जाएंगे पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और फिर बारा फंदा उल्टा बनेंगे एक, ये तीन हुआ, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा और तेरह हमा फंदा, और उसके आगे वाला एक फंदा, दो का एक किया और फिर मारकर अब हम यहां पे लगा देंगे पहला फंदा स्लिप्प परेंगे, फिर हम ग्यारा फंदा और बुनेंगे दो, ये एक अब ये लास्ट का फंदा और उसके साथ एक दूसरी साथ का फंदा लेंगे, दोनों को दू का एक कर लेंगे ये हमारा सूल बनना शुरू हो गया है पहला फंदा स्लिप्प करेंगे और फिर हमको बारा फंदा बुलना है, चार फंदा हो गया, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और फिर ये तेरहमा फंदा और उसके साथ एक आगे वाला फंदा, दोनों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे, उल्टी तरप से उल्टा फंदा और सीधी तरप से सीधा फंदा पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर गयारा फंदा और बुनेंगे लास्ट वाला फंदा लेंगे और एक इस साइट से फंदा लेंगे दो फंदे को एक सास लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे इसी तरह करते हुए हम लास्ट के छे फंदे तक बुनेंगे तो मैं आपको बुन के दिखाती हूँ सारे फंदे जुड़ गया है और दोनों तरफ छे छे फंदे रह गया है अब क्या करेंगे कि पहला फंदा स्लिप करेंगे और दस फंदा उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस और अब यह 11, 12 और इस साइड का एक फंदा यानि तीन फंदे को एक साथ लेंगे और एक फंदा बना लेंगे और फिर हम दूसरी तरफ आजाएंगे और पहला फंदा स्लिप करेंगे और नौ फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, अब यह दो फंदा और इधर का एक फंदा तीन फंदे को हम लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर अब दूसरी तरफ आजाएंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे फिर आठ फंदा उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, फिर दो फंदा यहाँ और एक फंदा यह तीन फंदा एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बना लेंगे तीन का एक किया फिर अब हम दूसरी तरफ चेंज करेंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे और फिर साथ फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ फिर इन तीन फुन्दों को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे इसी तऱ करके सारे फंदे हमें खतम करने हैं परला फंदा स्लिप किया फिर छे फंदा उल्टा बनेंगे एक, तो, तीन, चार, पाँच, छे फिर दो फंदा इसमें से और एक फंदा किनारे से लेंगे तीन फंदे को एक कर लेंगे फिर मुर जाएंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे फिर पांच फंदा सीधा बनाएंगे दो, तीन, चार, पाँच, फिर दो फंदा और एक इधर से तीन फंदा लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर इसको पलट लेंगे, पहला फंदा स्लिप करेंगे, चार फंदा उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, फिर तीन फंदा कुलेंगे, दो इसमें से और एक किनारे से तीन फंदा कुलेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे, पलटेंगे, पहला फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदा सीधा फिर तीन फंदे को एक साथ देंगे, एक सीधा फंदा बनाएंगे पहला फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा, फिर दो फंदा लेंगे और एक इधर से तीन फंदे को लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर change करेंगे पहला फंदा slip करेंगे एक फंदा सीधा फिर तीन फंदो को लेंगे और तीन का एक करेंगे सीधा बनते हुए फिर इसको change करेंगे कि पहला फंदा स्लिप करेंगे और फिर इन टीन फंदों कौ एक साथ लेते हुए drills करेंगे और फिर चेंज करेंगे और एन इनों फंदों को एक साथ देंगे और एक सीधा फंदा बना देंगे यह हमारा इंडी बनके त्यार हो गया और अब इसको हम काट देंगे और अब इसे उल्टा करेंगे और यहां पे हमको सिलाई करनी है देखिए फ्रेंट्स जूती बनके त्यार है यदि आपको अच्छा लग रहा हूँ तो आप भी इसे बनाएए इसे अपने दोस्तों में शेर कीजिए इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों में शेर कीजिए बेल आइकन प्रस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद